CLAT 2025 की तैयारी कर रहे हैं और अभी तक आपको ये पता नहीं है कि आखिर legal reasoning की तैयारी कैसे करी जाए। अगर आप भी इस प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं and you want one stop solution for all the questions revolving around कि legal reasoning की preparation क्या कैसे करनी है, क्या उसके लिए हमको जो है किसी भी प्रकार से सारे के सारे लॉज और सेक्शंस एंड आर्टिकल्स हमको क्या याद करने पड़ेंगे, कौन सी और चीजें हैं जो हमें यहाँ पर पढ़नी पड़ेगी, उन सभी क्वेश्चंस का आंसर आज आपको यहाँ पर देने वाले हैं। हाउएवर, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने इस पर्टिकुलर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्द से जल्द लाइक बटन को क्लिक करिए, और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कमाल करते हो यार, जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because guys and girls let me tell you कि यहां पर आज से जो मैं आपकी ये क्लासेस लेने जा रहा हूं उसके तहत बहुत सारी ऐसे सेशंस आएंगे जो strategy सेशंस होंगे, जो आपके कंसेप्चुअल सेशंस होंगे, जो आपके एमसीक्यू सेशंस होंगे। तो कहीं ना कहीं आपकी जो preparation की लेवल है उसको यहां पर टेस्ट किया जाएगा और साथ ही साथ आपको मदद की जाएगी ताकि आप अपने CLAT 2025 के तैयारी को स्ट्रांगली जो है वो कर सके। जी हाँ गाइज एंड गर्ल्स, चलिए शुरू करते हैं with the session of the day and that is how to prepare for legal reasoning for CLAT 2025। शुरुआत करने से पहले जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप एक अंधेरे जंगल में हैं और आपको वहां से बाहर निकलना है तो उसके लिए आपको किस चीज की आवश्यकता पड़ेगी? सर एंड मैम, हमको आवश्यकता पड़ेगी एक मशाल की। मशाल यानी कि हमको आवश्यकता पड़ेगी एक टॉर्च लाइट की। And at the same time दूसरी जो चीज हमें यहां पर रिक्वायर्ड है वो क्या है सर? वो होगा एक मैप। एंड इसी तरह किसी भी एग्जामिनेशन की preparation करने के लिए जब आप ऐसा लॉस्ट जैसा महसूस करें तो सबसे पहला स्टेप जो आपका होना चाहिए that should be gathering these two most important things. And what are those things which are equivalent to a torchlight or a map? Sir and ma'am, the answer to that would be your syllabus, your PYQs यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, क्योंकि ये हमको बताते हैं कि आखिर एग्जामिनर हमसे क्या एक्सपेक्ट करता है, वो सिलेबस में दिया होता है और कैसे वो हमसे सवाल पूछेगा वो आपको PYQs में दिया होता है। तो हम उन दोनों ही चीजों को पहले समझेंगे and in the next 10 to 15 minutes I can assure you कि आपको सारी वो चीजें पता चलेंगी जो आपके एग्जामिनेशन में legal reasoning में मैक्सिमम मार्क्स लाने में मदद करेंगी। चलिए, तो सबसे पहले यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं कि ये जो चीज लिखी हुई है ये डायरेक्टली कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज ने लिख कर दी है।
ठीक है, उनकी वेबसाइट्स कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज क्या है, जो बच्चे नए हैं उनको बता देते हैं, ये वो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि हमारा CLAT का एग्जामिनेशन करवाता है। ठीक है, चलिए, so in this section you will be expected to read passages around 450 words each. तो सबसे पहली चीज जो हम यहां पर डिकोड कर पाए हैं वो क्या है कि आपको 450 वर्ड्स के अराउंड कुछ पैसेजेस आएंगे। ठीक है, the passages may relate to fact situations और scenarios which will involve legal matters, public policy questions और मॉरल फिलोसॉफिकल इंक्वायरीज। ठीक है, तो इन्होंने हमको बेसिकली ये बताया है कि जो वो पैसेजेस होंगे वो किस पर्टिकुलर सब्जेक्ट मैटर से रिलेट करेंगे। तो यहां पर बोला गया है कि भाई ये कुछ ऐसे मैटर, सब्जेक्ट मैटर से रिलेट करेंगे जिसमें लीगल मैटर्स होंगे, पब्लिक पॉलिसी क्वेश्चंस होंगे और साथ ही साथ मॉरल एंड फिलोसॉफिकल इंक्वायरी से भी रिलेटेड हो सकता है। अब जो मैं यहां पर नेक्स्ट लाइन पढ़ने जाऊंगा, दैट इज समथिंग जो बच्चे आधा पढ़ के एट टाइम्स पीछे हट जाते हैं और अपने एग्जामिनेशन की तैयारी को पूरी तरह से यहां पर बिगाड़ लेते हैं। However, let me help you out with that. You will not require any prior knowledge of law. Very good guys and girls. Consortium of NLUs ने हमको यह कहा है कि आपको पहले से कोई भी, कोई भी कानून की जानकारी होना आवश्यक नहीं है। वेरी गुड। तो फिर आखिर हम इस पर्टिकुलर सेक्शन की तैयारी कर क्यों रहे हैं? हमें तो फिर लॉ पढ़ना ही नहीं चाहिए, क्योंकि ऐसा मैं नहीं, ऐसा तो कंसोर्शियम ऑफ एनएलयूज का सिलेबस का लाइन खुद ही कह रहा है। तो क्या ये सत्य है? Guys and girls, wait and watch. Next line यहां कह कर रही है, you will however be benefiting from a general awareness of contemporary legal and moral issues to better apply the general principles or propositions to the given factual situations. मतलब एक तरफ कहा गया कि आपको कानून की जानकारी नहीं चाहिए, ठीक है, बट दूसरी तरफ ये कह रहे हैं कि आपके समय के दरमियान जब आप एग्जिस्ट कर रहे हो, इस समय जो कंटेम्प्ररी लीगल इश्यूज चल रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई नया बिल आया, फॉर एग्जाम्पल 370 आर्टिकल को हटाया गया, फॉर एग्जाम्पल ट्रिपल तलाक को हटाया गया, फॉर एग्जाम्पल सेक्शन नंबर 377 ऑफ आईपीसी को डीक्रिमिनलाइज किया गया, तो अगर ऐसे कुछ इश्यूज जो कि आपके समय के दौरान हो रहे हैं, आप अगर उनके बारे में थोड़ा सा नॉलेज रखते हो, थोड़ा सा अवेयरनेस रखते हो, so definitely it is going to help you.
तो अब क्या लगता है, कानून पढ़ना है या नहीं पढ़ना है? डेफिनेटली पढ़ना है गाइज एंड गर्ल्स, क्योंकि ये पैसेजेस जो होंगे उनको डिकोड करना, उनमें जो लीगल जार्गन्स दिए गए हैं उनको समझ पाना, उनमें जो चीजें आपको बताई गई हैं उनको आप, अ, एज अ लीगल पर्सपेक्टिव समझ पाए, उसके लिए पहले आपको लॉ की भाषा पढ़ते तो आनी चाहिए। एंड ये लॉ की भाषा कैसे पढ़ी जाती है उसके लिए कुछ बेसिक स्टेप्स हैं जो आपको करने ही पड़ेंगे, राइट। चलिए अब इन पैसेजेस से हमें क्या करना होगा। You will have to identify and infer the rules and principles set out in the passages. आपको भैया आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि इसमें थेफ्ट की परिभाषा अगर बीच में कहीं छुपी हुई है तो वो क्या है। अगर यहाँ पर they have talked about section number, uh, 79 of IT Act तो वो क्या है। If they are talking about article number 19 of the Indian Constitution तो वो क्या है। एंड उस एग्जाम टाइम सिनेरियो में जब आप ऑलरेडी बहुत टेंस हैं, बाकी सेक्शंस भी कवर करने हैं, टाइम बाउंड मैनर में ये चीज करनी है, उस समय हम अगर ये सोच के जाएँ कि अरे वो तो हम वहाँ पर जाकर अंदर ये सब डिकोड कर ही लेंगे, guys and girls, then you do not qualify to be a good aspirant, because a good aspirant वो होता है who never, never leaves any stone unturned to create something out of the worst scenario which is for the betterment of his or her, uh, own dream. इसीलिए मैं कहता हूँ प्लीज पहले सारी गलतियाँ कर लो, पहले सारी चीजें सीख लो, ताकि डी डे वाले दिन आप गलतियाँ ना करें। खैर आइए, now you will have to apply these rules and these principles to various given factual situations. ठीक है, at the same time you will have to understand कि कैसे इन रूल्स को चेंज करने में या प्रिंसिपल्स को चेंज करने पे इनका एप्लीकेशन बदल जाएगा इन वेरियस सिचुएशंस। यानी अगर हम रूल्स को थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, अगर हम रूल्स को थोड़ा सा ऑल्टर कर रहे हैं, तो किस प्रकार से ये बदलाव लेकर आएगा हमारी पूरी एप्लीकेशन पे, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अंडरस्टैंडिंग? तो यहाँ पर हमने क्या किया है, we have tried, we have tried to decode the syllabus of the examination. चलिए अब आते हैं आगे। ये है सर एंड मैम कुछ क्वेश्चंस जो कि आपके 2023 एंड 2024 के CLAT एग्जामिनेशन में आए हैं। तो basically what we are trying to do is that we are trying to do a PYQ analysis.
हम एक पीवाईक्यू एनालिसिस यहाँ पर करने जा रहे हैं। चलिए, पहला यहाँ क्या कह रहा है, Parliament pass the Criminal Identification Act of the year 2022। ये आपके 2023 का एग्जामिनेशन का पेपर है। आप देख सकते हैं what are they talking about. Sir and ma'am, they are talking about an act which was passed by the parliament and this act was very much controversial, provided कि ये हमारा कुछ डेटा कलेक्ट करने की बात करता है एंड ये डेटा को कलेक्ट करने के बाद उसको स्टोर करने की बात करता है। सो अगर पहले के समय में जाएँ, यानी इस एक्ट के आने के पहले, तो केवल और केवल उन व्यक्तियों का जो कि कन्विक्ट हुए हैं किसी ऑफेंस के लिए, when we से कन्विक्ट होना यानी आरोप लगे और वो सिद्ध भी हो गए, उन लोगों को ही अपना डेटा देना पड़ता था। लेकिन अब इस कानून के आने के बाद एनीबडी, अगर आप पे आरोप लग रहा है किसी चीज का, सिद्ध नहीं हुआ है, अभी सिर्फ केस फाइल हुआ है, तो भी आपको अगर अरेस्ट किया जा रहा है तो आपका डेटा लिया जा सकता है। कैन यू सी कितना open ended kind of a law है, जो कि किसी भी व्यक्ति को जिसको अरेस्ट किया जा रहा है उसका का यहाँ पर डेटा कलेक्ट करने की बात करता है, एंड मेरा डेटा अगर कलेक्ट हो रहा है that can be misused any time. तो it was controversial, there were arguments in favor of it, there were arguments against it. So it is there in your examination. Understanding question कैसे आ रहा है आपको यह भी समझना होगा। यहां आप देख सकते हैं मैंने उस, अ, ईयर के एग्जामिनेशन के एक दिन पहले जो मैराथन रखी थी उसमें भी बच्चों को ये पूरा का पूरा क्रिमिनल प्रोसीजर आइडेंटिफिकेशन एक्ट जो है वो पढ़ाया गया था। नेक्स्ट is surrogacy law. Surrogacy law, again there was one law which was passed by the parliament, Surrogacy Regulation Act of the year 2021। ये कानून अगेन एक बहुत कंट्रोवर्शियल कानून था, क्योंकि इसने कहा कि इंडिया में हम सरोगेसी अलाउ करते हैं, बट केवल और केवल कैसी सरोगेसी को अलाउ किया जाएगा, altruistic surrogacy. What do you mean by altruistic surrogacy? Sir and ma'am, altruistic surrogacy मतलब परोपकारी सरोगेसी, जिसमें हम कहीं पे भी किसी भी तरह का कमर्शियल एंगल नहीं लेकर आएंगे। यानी अगर मैं चाहता हूं कि मेरी वाइफ अगर होती एंड अगर हम कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, तो फिर ऐसी स्थिति में या तो मेरे कोई क्लोज रिलेटिव या उनकी कोई क्लोज रिलेटिव ही यहां पर एज अ सरोगेट मदर बन सकती हैं, क्योंकि वो हम पे परोपकार करेंगी। हमारे पास किसी भी प्रकार का क्या नहीं होना चाहिए सर, सरोगेसी कमर्शियल एंगल से नहीं होनी चाहिए। तो ये भी एक बहुत कंट्रोवर्शियल चीज थी, क्योंकि आज भी इंडिया में छुप छुप कर ना जाने कितनी जगह सरोगेसी होती है, जहां पर एक मदर का वूम्ब हायर किया जाता है by paying them a lot of money, and at times जो ये पैसा दिया जाता है वो मदर के विल के अगेंस्ट होता है, क्योंकि हस्बैंड उनसे ये करवाना चाहते हैं। At the same time medical expenses का ध्यान नहीं रखा जाता है। एंड खुदा न खास्ता अगर बच्चे की तबीयत खराब हो जाती है या जो बच्चा पैदा होता है वो वैसा नहीं होता है जैसा कि यहां पर सरोगेट पेरेंट्स को चाहिए था, इंटेंडेड पेरेंट्स को चाहिए था, तो उनको इसी प्रकार से छोड़ दिया जाता है। आप सभी ने मिमी मूवी देखी ही होगी, उसमें यह बताया भी गया है, राइट? तो ऐसा सब अगर हो सकता है तो क्यों ना उसको रेगुलेट किया जाए। बट रेगुलेशन के तहत तो साफ-साफ कह दिया गया कमर्शियल सरोगेसी तो होगी ही नहीं। ऐसे तो कितने सारे स्टेट्स हैं हमारे इंडिया में जहां कहते हैं कि वो ड्राई स्टेट है, बट सच आपको जाकर ग्राउंड ग्रास रूट लेवल पे पता चलेगा कि क्या वहां पर कभी शराब नहीं मिलती। सर फिर अलग-अलग वेज हो जाते हैं एंड जब भी कभी रेगुलेशन नहीं होगा तो फिर गलत चीजें भी लोगों को मिलने लगती हैं, राइट? तो ऐसा ही यहां पर भी हो सकता है कि चूंकि there is no law which is regulating the commercial surrogacy, so there are chances जहां पर सरोगेसी छुप छुप कर होगी। There will be no medical benefits which will be given, there will be no insurance benefits which will be, which will be given. Because of all of these, this was again a controversial law. And since it was a controversial law which came into being, sir and ma'am, you can see it is there in our paper. Understanding? Ji, and again you can see just एक दिन पहले ही ये पूरा का पूरा सरोगेसी बिल मेरे द्वारा यहां बच्चों को समझाया गया था जिन्होंने 2024 3 का एग्जामिनेशन दिया था। Next is consumer protection act. Guys and girls, आपको पता होना चाहिए 2019 में हमारे यहाँ एक नया कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट आया और इस नए कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट ने जो हमारा पुराना कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट था 1986 का, उसको पूरी तरह से हटा दिया एंड इसमें बहुत सारी नई चीजें भी ऐड करी गई। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं ऑनलाइन परचेज करके कोई एक प्रोडक्ट खरीद रहा हूं तो उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट पे भी मुझे जो है कंज्यूमर प्रोटेक्शन एक्ट के अंतर्गत प्रोटेक्शन है। यानी अगर मैं ऑनलाइन सर्विसेज अवेल कर रहा हूं, ऑनलाइन प्रोडक्ट्स खरीद रहा हूं, so even now even those are covered under the new consumer protection act. So इसलिए ये कानून बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था। And at the same time इस कानून के अंतर्गत जो सबसे बड़ा इशू आ रहा था वो ये था that who will be considered as a consumer and फिर आखिर उस कंज्यूमर के क्या अधिकार होंगे। एंड सिंस ये चीज यहां पर कंट्रोवर्शियल थी, sir and ma'am it was there in your examination. And आप देख सकते हैं अगेन कि मैंने इसको यहां पर इसी पोर्टल पर पढ़ा रखा है when we talked about the Consumer Protection Act and the CLAT examination of 2023। चलिए next sir and ma'am, Twitter, Twitter का केस आप सभी को पता है कितना ज्यादा चला था, जब बेसिकली ये कहा गया था कि जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है उसके द्वारा बहुत सारे अकाउंट सस्पेंड करने की बात करी जा रही है, जहां पर बोला गया कि बहुत सारे जो है यहां पर उनको जो है भेजे जा रहे हैं इन सभी को एक तरह से आदेश गवर्नमेंट के द्वारा, जहाँ पर ये कहा जा रहा है कि आपको क्या करना है, इस ट्वीट को हटा देना है या फिर आपको इस अकाउंट को ब्लॉक कर देना है। So since Twitter was going under a lot of regulation by the government and इसीलिए ट्विटर ने यहाँ पर जो है केस फाइल किया था एंड कुछ अपने आर्ग्यूमेंट्स यहाँ पर कोर्ट में दिए थे। वो केस इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गया था that it was there in the examination. Again contemporary legal matter which was there in the examination. आप देख सकते हैं इससे जुड़ा हुआ पूरा का पूरा IT act again is something which I taught over here जब मैंने यहाँ पर ये पांच घंटे की मैराथन ली थी, इसमें हमने ये सब कुछ पढ़ा था। खैर अब आगे आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हो now they are talking about article number 19। When we talk about article 19, ये आपके बेसिक लॉज के अंतर्गत कवर्ड होता है। मैंने बोल रखा है कि सबसे पहले जो चीज आपके लिए पढ़ना इंपॉर्टेंट है वो है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया। एंड ये मैं बार-बार कहता हूं, हर बच्चे को कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया पता होना चाहिए। बेसिक लॉ है वो हमारे देश का, सुप्रीम लॉ है हमारे देश का, फंडामेंटल लॉ है हमारे देश का। So definitely it is important कि आपको इस चीज के बारे में पता हो। However article number 19, freedom of speech and expression, freedom to move freely throughout the territory of India, freedom to reside and settle in any part of the country, freedom to assemble peacefully without arms, freedom to form association, and the last one is that freedom to profess or practice any trade. ये सारी चीजें हमको मिली हुई हैं। बट सर एंड मैम, क्या हमारी ये जो फ्रीडम्स हैं ये पूरी तरह से एब्सोल्युटली हमको दी गई हैं? नहीं सर, ये तो हो ही नहीं सकता, क्योंकि fundamental rights are not absolute, they are not sacrosanct, but they are subjected to certain restrictions, they are subjected to change through amendment. It can be done, and that is why ये जो रेस्ट्रिक्शंस की बात करते हैं तो it becomes really very important कि हमको आखिर पता हो कि कौन-कौन से रेस्ट्रिक्शंस लगाए जा सकते हैं। For example, sovereignty of the country, security of the country, friendly relations with foreign states, public order, decency and morality, incitement to an offence, contempt of court, defamation, ये वो सारी चीजें हैं जिनको एज अ रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन हमारे आर्टिकल नंबर 19 के अंतर्गत दिए गए freedom of speech and expression पे लगाया जा सकता है। This is something I have been telling you again and again, चाहे वो आपके जेएनयू का केस हो, चाहे एनडीटीवी केस हो, every time we have been talking about it. Sir and ma'am, आप देख सकते हैं यहां पर इसी चीज की बात हुई है, sovereignty and security of the state, या फिर इंटेग्रिटी ऑफ द नेशन, या फिर Friendly relations with foreign states, public order, preventing incitement to the commission of offense, ये सारी ही चीजें आपको यहां दी गई हैं। And this is something that we specifically studied before the examination. Again, sir and ma'am, reasonable restrictions हाथ से लिखकर दिखाए थे मैंने यहां पर, because I wanted you guys to know how important are these reasonable restrictions for you. Okay, next is sir and ma'am, electoral bond scheme. Again, public policy issue in question, public policy issue in question. Electoral bond question में था, नई नई स्कीम आई थी, therefore it was there in your examination, right? क्या हमको इसके बारे में सब कुछ पता होना चाहिए? नहीं, they are not expecting you to learn anything, they are just expecting you to have a little awareness, ताकि जब एग्जामिनेशन में आपको कुछ डेट्स दी जाएं, कुछ प्रिंसिपल्स के पीछे क्वेश्चन पूछा जाए, तो वो सारी चीजें आप यहां पर डिकोड करने के लिए तैयार हों। ये चीजें हमें पता होनी चाहिए। Next sir, they are talking about FIR, कि एफआईआर क्या होता है। Then section number 498A which was very much there in the news all this while, because आप सभी को पता है, ऐसा कहा जाता है कि सेक्शन नंबर 498A का उपयोग एट टाइम्स बहुत ही ज्यादा यूज किया जा रहा है by the, uh, uh, married women against the in-laws. चलिए, इसके अलावा free legal aid, yes this was there. Then this is 2024, uh, का पेपर जहां पर they are talking about one law which is known as juvenile justice act. अब आप देख सकते हो ये कानून तो 2015 का है और ये हमारा मेन कानून भी नहीं है, तो फिर ऐसे कानूनों के लिए क्या करना होता है सर? अगर वो न्यूज में है तो हमको पढ़ना है, अदरवाइज पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। चलिए नेक्स्ट आप देख सकते हैं, again there was a bill जो कि रिसेंटली आया था, राइट, जो कि रिसेंटली आया था, and this press and registration of periodical bill, ये चूंकि न्यूज में था इसलिए ये आपको यहां पर देखने को मिला है। इसी के साथ DPDP act was also in news, so it was there in the examination. I hope आप समझ पा रहे होंगे what exactly is the source of your legal passages, कि लीगल पैसेजेस को कैसे सोर्स किया जा रहा है, कौन से वो सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिनसे इनको सोर्स किया जा रहा है। I guess आप ये चीज यहां पर डेफिनेटली समझ पा रहे होंगे। चलिए let's move ahead. Yes, so now we are here where we want to know as to what should be our strategy to cover or rather prepare for the legal reasoning in the best, uh, manner as the topper. क्या होना चाहिए वो, तो उसके लिए सर एंड मैम सबसे पहला सजेशन जो हमेशा मेरे द्वारा दिया गया है वो ये है, please do cover your basic laws.
सबसे पहले आपको क्या कवर करना है? आपको अपने बेसिक लॉज को कवर करना है। अगर आप अपने बेसिक लॉज को कवर कर लेते हैं तो आपका आधे से ज्यादा चीजें हो जाएंगी। And please please go step by step, इनको एक भी स्टेप को मिस नहीं करना है। सबसे पहले आपको बेसिक लॉज कवर करने हैं। ऐसा मत करिएगा कि डायरेक्टली आप जो है बिल्स को जाकर पढ़ने लगे, डायरेक्टली आप जो है अलग-अलग सब्जेक्ट मैटर को पढ़ने लगे, क्योंकि आपको मजा नहीं आएगा, आपको समझ नहीं आएगा, आप रिलेट नहीं कर पाओगे। एंड जिस भी चीज से हम रिलेट नहीं कर पाते हैं वो चलती नहीं है, राइट? तो यहां पर what is the most important thing? Cover the basic laws. Now the question is what kind of laws are we talking about? तो आप यहां देख सकते हैं, सबसे पहले I always suggest constitution of India को पढ़िए, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया को पढ़िए, जानिए कि कॉन्स्टिट्यूशन कैसे बना। फिर fundamental rights, the most important thing, every year there is a there is a question from this section, then DPSP, then fundamental duties, then your parliament kind of a thing. फिर उसके बाद directly come to the next law, which is the Indian Contract Act. What exactly is contract? होता क्या है? ऑफर क्या होता है? एक्सेप्टेंस क्या होता है? कंसिडरेशन क्या होता है? कॉन्सेंट क्या होती है? फ्री कॉन्सेंट क्या होती है? वॉइड अग्रीमेंट्स क्या होते हैं? After this, sir, what do we mean by, uh, what do we mean by the law of tort? What is the difference between law of tort and law of torts? Vicarious liability क्या होती है? स्ट्रिक्ट लायबिलिटी क्या होती है? एब्सोल्यूट लायबिलिटी क्या होती है? Rylands versus Fletcher case, Poynting versus Noakes, MC Mehta versus Union of India, ये सारे इंपॉर्टेंट केस लॉज के बारे में पता होना चाहिए। देन आईपीसी और रादर द क्रिमिनल लॉ, जहां पर आप बेसिकली समझ रहे हो थेफ्ट क्या होता है, मर्डर क्या होता है, रॉबरी क्या होता है, किडनैपिंग क्या होता है, डेफेमेशन क्या होता है, रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट क्या है, रॉन्गफुल कंफाइनमेंट क्या है, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट क्या है। इसके बाद कुछ मिसलेनियस लॉज आपको पढ़ने पड़ते हैं, जैसे कि वो सारे के सारे लॉज जो कि खैर इस पे अपन वापस आएंगे। I guess आपने बेसिक लॉज वाला पॉइंट समझ लिया। Then the most important thing is develop a habit of reading editorials daily. Yes, this is something which I have been telling you every now and then. अगर कोई मुझसे पूछे कि sir and ma'am what is that one particular solution जिसके तहत हम CLAT एग्जामिनेशन में टॉप वन परसेंटाइल एस्पिरेंट्स जो है उसमें रह सकते हैं, sir the only thing is develop a habit of reading the newspaper. And when I say the newspaper, headlines नहीं पढ़नी है। बच्चे आते हैं सर हमने पूरी की पूरी हेडलाइंस पढ़ ली, अंदर का मटेरियल पढ़ना है। एंड चूंकि मुझे पता है आपके पास उतना टाइम नहीं होगा क्योंकि आपको इंस्टाग्राम भी चलाना है, स्नैपचैट भी चलाना है, एंड लोगों को व्हाट्सएप पे आप मैसेजेस भी करने हैं, आपको एक लाइफस्टाइल भी मेंटेन करनी है, घूमने भी जाना है, पार्टीज भी करनी है, डिस्क भी जाना है, बहुत काम होते होंगे आप लोगों को। तो मुझे पता है आपके पास टाइम कम है, इसलिए मैं कहता हूं कि प्लीज एटलीस्ट एडिटोरियल्स इज समथिंग जो आपको पढ़ना ही चाहिए। कम से कम एडिटोरियल्स आप प्लीज पढ़कर रखें, क्योंकि ये वो एडिटोरियल्स हैं जो आपसे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंटली पूछे जाते हैं and at the same time ये आपकी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करते हैं। एंड अंडरस्टैंडिंग को ही इंप्रूव करना है, रीडिंग हैबिट को ही इंप्रूव करना है। रस्किन बॉन्ड नहीं पढ़नी है यहां पर, three mistakes of my life नहीं पढ़नी है यहां पर, कैन लव हैपन ट्वाइस नहीं पढ़नी है यहां पर। वाई? क्योंकि ये वो चीजें हैं जिससे आप रिलेट कर पाते हो, तो आपका इंटरेस्ट डेवलप होता है, आप पढ़ना चाहते हो, उसको रीडिंग नहीं कहेंगे हम यहाँ पे। Why? Because sir and ma'am, हमारे एग्जामिनेशन में ऐसी चीजें पढ़ने के लिए आएंगी जो कि हमने स्पेसिफिकली फॉर लॉ, जो कि हमें पढ़ने में मजा नहीं आएगा, ठीक है। तो वो मजा लाने के लिए आपको इंटरेस्ट डेवलप करना पड़ेगा। इसीलिए मैं कहता हूं कि एडिटोरियल्स को पढ़ें। And when I talk about editorials, this is the thing that I am talking about. अगर आपके पास समय नहीं है, आपके पास बहुत कुछ है करने को लाइफ में, प्लीज फॉर गॉड सेक पूरा का पूरा न्यूज़पेपर मत पढ़ो। ये वो न्यूज़पेपर है जो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं। आप इंडियन एक्सप्रेस भी पढ़ सकते हैं, बट इसके अलावा और कोई मत पढ़िएगा। विनती है मेरी आप सभी से, टाइम्स ऑफ इंडिया नहीं पढ़ना है, हिंदुस्तान टाइम्स नहीं पढ़ना है, केवल और केवल ईदर द हिंदू या फिर इसके अलावा the Indian Express. First priority which I would always suggest is the Hindu. इसका इंग्लिश का लेवल थोड़ा सा हायर एंड पे है, ये पेपर थोड़ा ज्यादा बेहतर तरीके से प्लेस्ड है, इसीलिए मैं कहूंगा कि आप इसको पढ़ें। इसमें खास तौर पे आपको जो है एडिटोरियल सेक्शन पे जाना है, एडिटोरियल सेक्शन पे जाना है। जितना ज्यादा आप एडिटोरियल सेक्शन को पढ़ोगे, उसमें जो बड़े-बड़े लोगों के द्वारा, इन्फ्लुएंशियल लोगों के द्वारा आ, अपने ओपिनियंस दिए जाएंगे अलग-अलग कानूनों पे, उनको समझिए, तब जाकर ये जो है आपको मदद करेगा एक अच्छा, आ, ओपिनियन, ओपिनियन जो है वो डेवलप करने में। चलिए let's come back to where we were. तो हमने सर एंड मैम यहां पर ये समझ लिया that what we need to do is, first of all we need to cover the basic laws, then we need to develop a habit of reading all reading the editorials daily. इसके अलावा the other thing that is important is that we need to cover the legal developments and judgments. We need to cover certain acts and bills which are there in news and public policy issues जो कि न्यूज में है। ये सभी चीजें हमें करनी है। अब इनको करने के लिए क्या कर सकते हैं? अ, अगर आप बात करोगे तो सबसे पहले मैं बता दूं, ये एक वेबसाइट है जिसका नाम है PRS India. PRS India website पे आप जैसे ही जाओगे, यहां पर आप बिल्स एंड एक्ट्स के सेक्शन में आओगे तो ये आपको सारे के सारे वो बिल, सारे के सारे वो एक्ट्स जो कि यहां पर इन न्यूज हैं और जो कि यहां पर रखे गए हैं, आ, पार्लियामेंट के सामने टेबल करे गए हैं, वो सभी के सभी यहाँ पर आपको मिल जाएँगे। आपको करना क्या है सर एंड मैम, आपको जाना है और इन लॉज को, इन बिल्स को इन डिटेल आपको पढ़ना है। सारे पढ़ना इंपॉर्टेंट डेफिनेटली नहीं है, वो जो कि बहुत ज्यादा इंपैक्ट डालते हैं हमारे सोसाइटी पे, वो जो कि बहुत ही ज्यादा कंट्रोवर्शियल है हमारे लिए, उनको आपको पढ़ना जरूरी है। इसके अलावा yes, some of the most important cases जो आपको पढ़ने होंगे, जिसके लिए आप दो वेबसाइट्स को रिफर कर सकते हो। एक, uh, we have live law and the other one is bar and bench. However आपको बता देते हैं bar and bench live law दिन के 50 से ज्यादा स्टोरीज पोस्ट करते हैं, तो क्या दोनों को मिलाकर हमको 100 स्टोरीज रोज की देखनी पड़ेंगी? बिल्कुल भी नहीं। क्या हमको हर एक हाई कोर्ट के द्वारा हर एक, अ, जजमेंट पास जो किया गया है या जो, अ, अ, यहाँ पर उनका प्रोग्रेस हुआ है उसके बारे में हमको पता होना चाहिए? बिल्कुल भी नहीं। They are not requiring you to be a journalist, a legal reporter, वो आपसे बिल्कुल ऐसा नहीं चाह रहे हैं। What is more important is the basic things, कि आप कम से कम जो सबसे ज्यादा न्यूज में चीज चल रही है, सबसे ज्यादा सिर्फ उसको आप कवर करें। इसलिए मेरी रिक्वेस्ट है, ये दो वेबसाइट जो हैं ये आपके लिए एक तरह से डायमंड की तरह हो सकती हैं in a coal mine, but at the same time these can also be like a land mine to you, क्योंकि इनको आपको बहुत कॉशन के साथ यूज करना पड़ता है। अगर आपने थोड़ा भी यहाँ पर, आ, इनके साथ ज्यादा समय बिताने की कोशिश करी और ज्यादा इनके साथ आपने जो है, आ, आ, अपना टाइम स्पेंड किया, ट्रस्ट मी ये आपको ले डूबेंगे। ठीक है, तो ज्यादा समय आपको नहीं बिताना है, सिर्फ इंपॉर्टेंट वंस को ही आपको डिस्कस करना है जी। So I guess I have covered all of it which was important for you, uh, to, uh, prepare for your legal reasoning section of CLAT 2025 examination. And अब आप सभी को ये बताना चाहूंगा कि अगर आपको लगता है कि आप अपने एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा सीरियस हैं एंड आप जुड़ना चाहते हो best of the best faculties and team के साथ ऑल ओवर इंडिया से जो है, तो I would suggest कि आप अभी अनअकैडमी के साथ जुड़ सकते हैं। अनअकैडमी अभी इस वक्त आप सभी को 50% का डिस्काउंट दे रहा है on all the available courses. 50% discount, yes. तो आप अभी जाइए अनअकैडमी के पोर्टल पर। आ, मैं जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग आपको समझा देता हूं कि अनअकैडमी कैसे काम करता है। Unacademy does not work like कि आप आइए एक बैच पर रजिस्टर हुए, आपने उसका पे किया एंड उसके बाद जो भी फैकल्टीज पढ़ा रहे हैं, होता है एट टाइम्स आप किसी फैकल्टी से कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं तो भी आपको जबरदस्ती उनसे ही पढ़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। अनअकैडमी आपके हाथों में फ्रीडम देता है। फ्रीडम इस प्रकार का कि अनअकैडमी वर्क करता है ऑन सब्सक्रिप्शन मॉडल। जैसे हम नेटफ्लिक्स का सब्सक्रिप्शन लेते हैं, अमेजॉन प्राइम का लेते हैं, हॉटस्टार का लेते हैं, उसी प्रकार से दैट आप एक बारी एक सब्सक्रिप्शन अमाउंट दीजिए for a given certain time period, and जब आपने वो सब्सक्रिप्शन अमाउंट जो है वो पे कर दिया, उसके बाद अनअकैडमी के पोर्टल पर जितने भी फैकल्टीज ने आज तक पढ़ाया है आगे पढ़ाने वाले हैं, अभी पढ़ा रहे हैं, उन सभी के जितने भी बैचेस हो चुके हैं, आगे आने वाले हैं, अभी चल रहे हैं, आप हर किसी बैच में अपने आप को रजिस्टर कर सकते हो। आप जिस फैकल्टी से पढ़ना चाहते हो, आप फ्री ऑफ कॉस्ट उन फैकल्टी से पढ़ सकते हो once you have paid the subscription amount, क्योंकि उसके बाद आपको कभी भी कुछ भी अमाउंट किसी भी बैच के लिए अलग से पे नहीं करना पड़ेगा for that particular time period. तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अलग-अलग सब्सक्रिप्शन प्लान्स हैं, 9 मंथ्स, 12 मंथ्स, 18 मंथ्स, 24 मंथ्स। सपोज करते हैं कि आप 9 मंथ्स का लेना चाहते हैं because CLAT 2025 is very near, तो आप यहाँ देख सकते हो इसका एक्चुअल प्राइस है 50,000 रुपीज, बट अभी आपको ये 24,999 का मिल रहा है जस्ट बिकॉज आज यानी कि फिफ्थ ऑफ मे को आखिरी, अ, डे है आपके पास इस चीज को पाने का। हाउएवर आप अगर चाहो कि इस प्राइस को और भी कम किया जाए और तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक कोड का उपयोग करना पड़ेगा, that is B A R L I V E live, bar live. Bar is basically, uh, my code, that is being Aditya Rai army, B A R, and उसके साथ लाइव भी आपको लगाना है। जैसे ही आप इस बार लाइव कोड का यूज करेंगे you will get to see the maximum discount. इसी के साथ साथ आप लोगों को बता देते हैं दैट अगर आप में से कुछ बच्चे हैं जो कि सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं बट दे वांट कि उनको best of the best content जो है वो मिल जाए, बेस्ट बुक्स मिल जाए, बेस्ट जो है टेस्ट सीरीज मिल जाए, तो अनअकैडमी आपके लिए ये लेकर आया है CLAT, uh, 2025 प्रीमियम कैप्सूल। इसके अंतर्गत basically you will be getting the printed notes and उसके साथ साथ you will be getting 50 mock test का पूरा पैक जो आपके घर पे डिलीवर किया जाएगा। ठीक है, तो ये प्रिंटेड नोट्स आपके घर पे डिलीवर किए जाएँगे। इसका ऑफर प्राइस अभी जो चल रहा है वो है इतना, आप इससे भी ज्यादा डिस्काउंटेड प्राइस पा सकते हैं by using the code bar live. ठीक है, तो आप इसको रजिस्टर करिए, अभी जाइए अनअकैडमी की वेबसाइट पर। हाउएवर अगर आपको चाहिए कि सर मेरे को, आ, नोट्स घर पे नहीं चाहिए, हाउएवर आई वुड सजेस्ट कि प्लीज वो प्रिंटेड नोट्स ही लेना, क्योंकि वो आपको एक अच्छा फील देगा। उसमें आपको 23 बुकलेट्स मिलेंगी, आ, सारे के सारे सब्जेक्ट्स प्लस उसके प्रैक्टिस क्वेश्चंस इन सभी की, तो आप डेफिनेटली आपको वो एक अच्छी प्रिपरेशन में मदद करेगा। एंड ये जो 50 मॉक टेस्ट मिलेंगे इसमें 40 आपके CLAT के होंगे, 6 एलेट के होंगे और बाकी 4 जो हैं वो आपके ओलेट्स के होंगे। बट अगर आप चाहते हो नहीं सर मैं डिजिटल कॉपी पढ़ने में, अ, जो है, अ, अ, अच्छा फील करूंगा, तो उनके लिए यहाँ पर इस प्राइस को और स्लैश किया गया है जो कि आप अवेल कर सकते हो by using the code bar live. इसके अलावा जो बैचेस अभी चल रहे हैं तो this is the, the Titans batch जो कि इलेवेंथ ऑफ अप्रैल से शुरू हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं सौमिल सर आपको लीगल पढ़ाएंगे, Manu Mishra sir current affairs and GK, Akash Richhariya sir logical reasoning, Vaishnavi Pandey ma'am English and Pooja ma'am आपको क्यूटी पढ़ाने वाली हैं। इसके अलावा अगर हम लॉ प्रोस्पेक्टस बैच की बात करें तो ये अभी ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अप्रैल से शुरू हुआ है। इसमें मैं, हनी सर और विजेंद्र सर के साथ साथ आकाश रिछारिया सर और पूजा मैम, हम सभी मिलकर जो है आपको पढ़ाने वाले हैं। तो जल्दी से आइए और ज्वाइन कर लीजिए इन बैचेस को। कोड जो आपको यूज करना होगा वो आपको याद है, B A R L I V E bar live, ठीक है। तो जाइए आज ही अपना सब्सक्रिप्शन जो है वो जल्दी से लीजिए and at the same time I am just waiting for you guys to come and let's have the best of the best team, ताकि हम सभी यहाँ पर जो है आपकी मदद कर सकें आपको एग्जामिनेशन निकालने में, आपका 2025 का CLAT क्लियर करके आपके अपने एनएलयू के ड्रीम को जो है पूरा करने में। With this I am signing off. My name is Aditya Rai. Thank you so very much for your valuable time. Keep studying, keep grilling. जय हिंद, जय भारत।